गुड इवनिंग साथियों, स्वागत है आप सभी का BPSC SuperCoaching by Testbook के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं शशि सावन आप सभी साथियों का योद्धा के सीरीज में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हो, अड़सठवीं बीपीएससी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और इस बार का स्कोर आपने देखा कि जो कट ऑफ रहा है काफ़ी कम रहा है, क्योंकि प्रश्नों की जो प्रकृति रही थी वो काफ़ी टफ रही थी। अब जैसा कि मैं बता रहा हूं, बेहतर तरीके से आप इस योद्धा के साथ प्रिपेयर कर सकते हो। आपको परीक्षा में चाहे कितनी भी गहराई से प्रश्न पूछे, आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। आइए शुरू करते हैं अपनी इस क्लास को और 69th BPSC को टारगेट करते हुए चर्चा करते हैं। साथियों, आप सबको पता है कि प्रत्येक सुबह हमारी और आपकी मुलाकात होती है टेस्टबुक एप्लीकेशन पर मास्टर क्लास के सेशन में, जहां विभिन्न विषयों पर हम चर्चा करते हैं, चाहे भारत की अर्थव्यवस्था हो या भारत का इतिहास हो या भारत की राज व्यवस्था हो या बिहार स्पेशल हो। इन सभी मुद्दों पर इस बिहार स्पेशल की क्लास में हम चर्चा करते हैं। आप हमारे साथ जुड़ सकते हो प्रत्येक सुबह 10 बजे टेस्टबुक एप्लीकेशन पर। आइए साथियों, आज के सेशन के पहले प्रश्न की चर्चा करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, यानी कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। संसदीय भाषा में व्हिप सदन में किसी पार्टी के सदस्यों को पार्टी के नामित अधिकारी द्वारा जारी एक निश्चित दिशा का पालन करने के लिए एक लिखित आदेश का उल्लेख कर सकता है। अब यहां पे बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है, बहुत अच्छे से समझना है। अब यहां पे तीन पॉइंट यहां पे ध्यान रखना है। पहला, संसदीय भाषा, भाषा में व्हिप में किसी पार्टी के सदस्यों को पार्टी के नामित अधिकारी, पार्टी के जो नामित अधिकारी होता है उसे भी व्हिप कहा जाता है और इस व्हिप का मतलब सचेतक होता है। प्रत्येक पार्ट जो पॉलिटिकल पार्टी होती है वो अपना सचेतक नियुक्त करता है, अपना व्हिप नियुक्त करता है, ठीक है। द्वारा क्या कह रहा है, एक निश्चित दिशा का पालन करने के लिए, यानी पार्टी के सारे सदस्य जितने भी विधायी सदस्य हैं, जितने भी legislative member of the political party हैं, वो सभी एक ही लाइन पर हों, ये सुनिश्चित करने के लिए पार्टी के द्वारा एक लिखित आदेश जो जारी करना है वो व्हिप के श्रेणी में आता है। क्या यह विकल्प सही है या गलत है? दूसरा, व्हिप की अवधारणा एक नवीनता है और भारतीय संसदीय प्रणाली से उत्पन्न हुई है। क्या यह सही है? देखो, पहला स्टेटमेंट तो सही है। व्हिप का मतलब होता है कि पार्टी के द्वारा पार्टी के सदस्यों को किसी मुद्दे पर सदन में उपस्थित रहने के लिए जारी किया जाता है और यह प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा जारी करना एक संवैधानिक अधिकार है। ये दसवीं अनुसूची के अंतर्गत देखने को मिलता है। तो ये तो बिल्कुल पहला स्टेटमेंट ठीक है। जबकि दूसरा स्टेटमेंट है कि यह एक नवीनतम अवधारणा है, it is the innovative concept, और यह भारतीय संसदीय प्रणाली से उत्पन्न हुई है। यह स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये भारतीय संसदीय प्रणाली से उत्पन्न नहीं हुई है, बल्कि यह एक ब्रिटिश अवधारणा है, ब्रिटिश कॉन्सेप्ट है और भारत सरकार ने ब्रिटिश अवधारणा को ही भारत में जगह दिया है। यानी दूसरा तो क्या हो जाएगा, गलत। तीसरा है, भारत में सभी दल अपने सदस्यों को व्हिप जारी कर सकते हैं। यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो हमारे प्रश्न का सही उत्तर बी होगा, भारत में सभी दल अपने सदस्यों को व्हिप जारी कर सकते हैं। ठीक है, अब आइए व्हिप पर विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। व्हाट इज व्हिप, ये व्हिप क्या होता है, व्हिप क्या होता है, इस पे विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं साथियों, जब हम व्हिप की बात करते हैं, जब हम व्हिप की बात करते हैं तो जो व्हिप है ये ब्रिटिश अवधारणा है, ये इंडियन कॉन्सेप्ट नहीं है। ये कौन सा अवधारणा है? ब्रिटिश अवधारणा है और भारतीय संसदीय प्रणाली में ब्रिटेन से प्राप्त किया गया है। भारतीय संसदीय प्रणाली में, इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम में, भारतीय संसदीय प्रणाली में ध्यान रखना, यह एक ब्रिटिश अवधारणा है। भारतीय संसदीय प्रणाली में इसे ब्रिटेन से प्राप्त किया गया है। कहां से? इसे ब्रिटेन से प्राप्त किया गया है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है कि कहां से प्राप्त किया गया है इसे। इसे ब्रिटेन से प्राप्त किया गया है। ब्रिटेन से प्राप्त यह व्यवस्था है जिसे हम व्हिप के नाम से जानते हैं। और ये क्या है? एक ब्रिटिश अवधारणा है, यानी कि ब्रिटेन से इसे भारत के संविधान में जगह दिया गया है। और व्हिप क्या होता है? तो व्हिप एक लिखित आदेश होता है, लिखित आदेश होता है और इसे पार्टी द्वारा नियुक्त, इसे पार्टी द्वारा नियुक्त अधिकारी जिसे व्हिप कहते हैं, अधिकारी जिसे व्हिप सचेतक कहा जाता है, सचेतक द्वारा, इसे पार्टी द्वारा नियुक्त अधिकारी सचेतक द्वारा अपने विधायी सदस्यों, विधायी मतलब लेजिस्लेटिव, अपने विधायी सदस्यों हेतु जारी किया जाता है, विधायी सदस्यों हेतु जारी किया जाता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। यहां पे मैं आपको बता दूं कि प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी को व्हिप जारी करने का अधिकार है। जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, यानी प्रत्येक राजनीतिक दल को व्हिप जारी करने का अधिकार है, व्हिप जारी करने का अधिकार है। ठीक है, प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी। लेकिन यहां पे एक बात समझना है, एक बात ध्यान से समझना है, जो कि नोट करके मैं आपको बता देता हूं। पहली बात तो यह समझना है कि क्या व्हिप जारी करना राजनीतिक दलों का एक संवैधानिक अधिकार है? तो हाँ, आपने दसवीं अनुसूची को सुना होगा, आपने टेंथ शेड्यूल के बारे में सुना है। दसवीं अनुसूची के अंतर्गत किन चीजों का प्रावधान किया गया है? तो दसवीं अनुसूची में दल बदल का प्रावधान किया गया है। दसवीं अनुसूची में किसका प्रावधान किया गया है? दसवीं अनुसूची में दल बदल का प्रावधान है, दल बदल का प्रावधान है, ये ध्यान रखना। तो जब देखोगे साथियों दसवीं अनुसूची में दल बदल का प्रावधान है, ध्यान रखना, दसवीं अनुसूची में दल बदल का प्रावधान है, तो दसवीं अनुसूची के अंतर्गत जो चीजें हैं, यानी राजनीतिक दल को अपने विधायी सदस्यों के को व्हिप जारी करने का संवैधानिक अधिकार देता है। यह राजनीतिक दल को, को अपने विधायी सदस्यों, विधायी सदस्यों को लिखित आदेश यानी कि व्हिप जारी करने का संवैधानिक अधिकार देता है।
का संवैधानिक अधिकार देता है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट प्रोवाइड करता है। यानी कि व्हिप जारी करना क्या है? एक संवैधानिक अधिकार है। व्हिप जारी करना क्या है? एक संवैधानिक अधिकार है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। लेकिन व्हिप को लेकर सवाल भी उठाया जाता है, और सवाल क्या है? अगर व्हिप जारी किया जाता है तो जो पार्टी के सदस्य होते हैं वो पार्टी के विचारधारा को ही फॉलो करते हैं। राजनीतिक दल क्या है, पॉलिटिकल पार्टी क्या है? यानी जब मैं पॉलिटिकल पार्टी के बारे में चर्चा करता हूं तो आप पॉलिटिकल पार्टी से क्या समझते हो? देखो, राजनीतिक दल एक समान विचारधारा वाले लोगों का एक समूह होता है जो चुनाव लड़ते हैं, सरकार बनाते हैं और जनता के लिए कल्याणकारी नीतियों और कार्यक्रमों का निर्माण करते हैं। इसे ही हम राजनीतिक दल के रूप में जानते हैं। यानी राजनीतिक दल एक समान विचारधारा वाले सदस्यों का समूह होता है। तो राजनीतिक दल को ही अधिकार दिया गया है कि वो मान लो कि विधायिका में किसी मुद्दे पर चर्चा करना हो, किसी मामले पर बहस करनी हो, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करना हो, कॉन्फिडेंस मोशन पास करना हो, तो वो पार्टी के सदस्यों को व्हिप जारी करेगी। और जब व्हिप जारी किया जाता है तो उस व्हिप को सभी पार्टी के सदस्यों को, मतलब पार्टी के सभी सदस्यों को मानना होता है। यानी कि अगर कोई व्हिप को मानने में असफल रहता है तो फिर उसका सदस्यता भी जारी किया जा सकता है, वो दल बदल का के लिए के तहत अयोग्य भी ठहराया जा सकता है। तो इसलिए कहा जाता है कि व्हिप ऐसा है कि यह जो राजनीतिक दल के विधायी सदस्य होते हैं वो पार्टी विचारधारा से ऊपर उठकर काम नहीं कर सकते हैं, वो निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से सदन में जनता की आवाज को नहीं उठा सकते, बल्कि वो पार्टी के विचारधारा को ही आगे बढ़ाते हैं। और इसे एक तरह से लोकतंत्र की संकीर्णता के तौर पर भी देखने को मिलता है, है ना। इसे लोकतंत्र के संकीर्णता के तौर पर देखने को मिलता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। देखो साथियों, एक बात ध्यान रखना कि आप सबका जब कुछ कोई परीक्षा में सिलेक्शन होता है तो आप हमें मैसेज करके बताते हो कि सर आपकी वजह से सिलेक्शन हो गया। ये बहुत अच्छी बात नहीं है। मेरी वजह से सिलेक्शन नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं। वो सिलेक्शन आपकी वजह से होता है। हाँ, आपको एक रास्ते पर बनाए रखने में मैं बस हेल्पफुल की काम करता हूं, एक मददगार की भूमिका में होता हूं। तो मैं आपके एक तरह से लाइफ में एक हेल्पर कह सकता हूं अपने आप को, मैं एक मददगार कह सकता हूं। मैं ये कभी नहीं कह सकता कि मेरी वजह से आपका सिलेक्शन होता है, नहीं, ये गलत बात है। इतनी आ, वो आपकी मेहनत है, आप मेहनत करते हो और जिसके लिए आपका सिलेक्शन भी होता है, तो वो आपकी मेहनत का फल होता है। तो दसवीं अनुसूची जो है वो दल बदल का प्रावधान करता है। ये राजनीतिक दल को अपने विधायी सदस्यों को लिखित आदेश जारी करने का संवैधानिक अधिकार देता है। लेकिन एक मामला आया था साथियों, और मामला था उसे कहते हैं किहोतो होलोहन।
किहोतो होलोहन बनाम जाचिल्लू मामला, किहोतो होलू हेलो होलिहन बनाम जाचिल्लू मामला। ठीक है, क्या है? जाचिल्लू मामला। ये मामला उन्नीस सौ बानवे का मामला है, 1992 का मामला है और यह विप की सीमितता की बात करता है, यानी ये लिमिटेशन ऑफ विप की बात करता है कि विप कहां कहां लागू होना चाहिए, सभी मामलों में विप जारी नहीं किया जाना चाहिए। हालांकि देखने को मिलता है कि पार्टी सभी मामलों में क्या करता है, वो रिट जारी कर देता है। अब देखो यहाँ पे लिमिटेशन ऑफ विप का मतलब क्या होता है कि किहोतो होलोहन मामला में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि विप जो होता है, अगर पार्टी को नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया है पार्टी के विरुद्ध, सरकार के विरुद्ध, तब पार्टी के सदस्यों को जारी करना चाहिए कॉन्फिडेंस मोशन के समय, या वैसे कार्यक्रमों और नीतियों की चर्चा चल रही हो तब जारी करना चाहिए, बाकी नॉर्मल मामलों में विप जारी नहीं किया जाना चाहिए। तो ये विप की सीमितता की बात करता है, लिमिटेशन की बात, बात करता है, तो ये विप है। देखो विप एक प्रकार से सदन में जो कार्यवाही होती है उसका स्मूथ फंक्शनिंग के लिए उत्तरदायी होता है, ताकि बड़ी आराम से सदन की कार्यवाही को आगे बढ़ाया जा सके। देखो विप तीन प्रकार के होते हैं, विप तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है one line whip. One line whip का मतलब होता है कि पार्टी के सदस्यों को इन्फॉर्म करना एक वोट के बारे में, यानी just to inform the members about a vote, मतदान के विषय में पार्टी के सदस्यों को बताना ही क्या है, विप है। दूसरा है it allows a member to abstain in case they decide not to follow the party line, यानी कि ये अलाउ करता है कि मेंबर को टू अबस्टेन भी कर सकता है, वो चाहे तो वो उपस्थित रहने से अलग भी हो सकता है, नहीं भी जा सकता है। They decide not to follow the party line. ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो अगर मान लो कि फर्स्ट लाइन बीप जारी किया गया, वन लाइन बीप जारी किया गया और पार्टी के सदस्य ने इस बीप को नहीं माना तो कोई दिक्कत नहीं है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं किया जाएगा, ये ध्यान रखना है। दूसरा है two line whip. Two line whip क्या होता है? It is issued to direct the member to be present in house, यानी कि सदन में प्रेजेंट रहने के लिए यह विप जारी किया जाता है। At the time of voting no special instruction are given on the pattern of voting, या लेकिन इसके दौरान सदस्य को प्रेजेंट होना अनिवार्य होता है। हाँ, वो वोटिंग ना करे या पार्टी के करे या ना करे, अबस्टेन कर जाए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो थ्री लाइन व्हिप होती है ये बाउंड बाइंडिंग होती है। It is issued to member directing them to vote as per the party line, यानी पार्टी जिसके तरफ है, जिस बात को पार्टी आगे बढ़ा रही है उसी बात को सभी मेंबर को भी आगे बढ़ाना है और उसी मुद्दे पर वोट करना है, यानी कि यह strictest of the all the whip होता है। अगर थ्री लाइन व्हिप का उल्लंघन किया जाता है पार्टी के विधायी सदस्यों के द्वारा तो उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जाता है और उसे दल बदल के तहत अयोग्य ठहराया जा सकता है, उसकी सदस्यता भी रद्द हो जाएगी। और ये थ्री लाइन व्हिप देखने को मिलता है। क्या थ्री लाइन व्हिप देखने को मिलता है? ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो आपको ये सवाल क्लियर हुआ क्या है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पे। देखो एस्से पे क्या करना है, कैसे करना है, इस पे हम अलग से बात करेंगे एक सेशन के माध्यम से। अभी सेशन में बीच में कहां से आपको एस्से के लिए गाइड करूं, एक अलग से सेशन के माध्यम से मैं आपको एस्से की चर्चा करूंगा। और मैंने कहा भी था कि जब रिजल्ट के बाद मेंस की भी कुछ क्लासेज लेकर आऊंगा और एस्से की भी क्लासेज लेकर आऊंगा जो यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी, ताकि आप विद्यार्थी सब उसके साथ रिलेट करके और चीजों को समझ सको। जो एग्जाम देने वाले हैं 68 मेंस, उनके लिए वो हेल्पफुल होगा, और जो 69th की तैयारी कर रहे हैं तो उनको आइडिया मिलेगा कि how to prepare for the mains examination. ठीक है, देखो जी ट्वेंटी ग्रुपिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। समग्र रूप से यूरोपीय संघ जी ट्वेंटी का सदस्य है। हाँ, ये बिल्कुल ठीक है, यानी कि European Union is also a member of the G twenty group. What is the G twenty group? G twenty is a group of twenty emerging nation, यानी 20 उभरती अर्थव्यवस्थाओं का एक अनौपचारिक समूह है, क्योंकि जी ट्वेंटी का कोई मुख्यालय नहीं है। गौर, गौर करना, मैंने क्या कहा, जी ट्वेंटी का कोई मुख्यालय नहीं है। तो जी ट्वेंटी क्या है? जी ट्वेंटी दुनिया के 20 उभरती अर्थव्यवस्था, दुनिया के 20 उभरती अर्थव्यवस्था, दुनिया के 20 उभरती अर्थव्यवस्था का अनौपचारिक समूह है, अनौपचारिक समूह है, यानी कि इसका कोई मुख्यालय नहीं है, नो हेडक्वार्टर, इसका कोई मुख्यालय नहीं है। इसकी जो अध्यक्षता होती है वो सदस्यों के बीच में रोटेट करते रहती है, कभी इसके पास कभी उसके पास। जैसे 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है, तो इसकी जो अध्यक्षता होती है वो सदस्यों के बीच, अध्यक्षता सदस्यों के बीच रोटेट होते रहती है। अध्यक्षता सदस्यों के बीच रोटेट होते रहती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो पहला तो बिल्कुल ठीक है कि European Union is also a member. दूसरा है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को औपचारिक रूप से वित्तीय बाजारों और विश्व अर्थव्यवस्था पर शिखर सम्मेलन के रूप में जाना जाता है। Yes it is also true, ये भी सही है। ये औपचारिक रूप से वित्तीय बाजार और विश्व अर्थव्यवस्था पर शिखर सम्मेलन के रूप में जानते हैं, तो दूसरा भी सही है, यानी एक दो तो सही है। तो अब ये तो हमें पता चल गया कि बी और सी उत्तर नहीं हो सकता है। अब डी पे बात करते हैं। जी ट्वेंटी की पहली बैठक 2012 के यूरोजोन वित्तीय संकट के ठीक बाद हुई थी, ये गलत है। यूरोजोन नहीं बल्कि उन्नीस सौ संतानवे के एशियन क्राइसिस के बाद हुआ था, एशियन वित्तीय संकट के ठीक बाद हुआ था, यानी डी तो गलत हो जाएगा, उत्तर हमारा ए सही होगा, क्योंकि जी ट्वेंटी जो है 1997 में जब एशियन संकट आया, दक्षिण एशिया में जो संकट देखने को मिलता है, इसी संकट के बाद दुनिया के 20 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं ने मिलकर एक अनौपचारिक समूह बनाया था जिसे ग्रुप ऑफ ट्वेंटी या जी ट्वेंटी के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पे आप देखो, अब बात करते हैं कि जी ट्वेंटी का क्या महत्व है। आप इसे मेंस एग्जामिनेशन में भी इस डेटा का यूज कर सकते हो जी ट्वेंटी के बारे में बताने के लिए। अब ये भी पूछा जा सकता है कि जैसे इस साल जी ट्वेंटी का जो मेंबरशिप है वो भारत के पास है, तो ये भारत को अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीतिक परिदृश्य है उसमें कैसे भारत को एक महत्वपूर्ण बनाता है और भारत कैसे कुछ बेहतर एक कह सकते हैं कि वर्ल्ड लीडर के रूप में अपनी भूमिका को आगे बढ़ा सकता है। तो इन मामलों में भी आप इसकी चर्चा कर सकते हो। जी ट्वेंटी नंबर बीस सदस्य हैं, two by third of world population है, यानी कि दुनिया की दो तिहाई जनसंख्या जी ट्वेंटी देशों में पाई जाती है। 85% ऑफ ग्लोबल जीडीपी, दुनिया के जीडीपी जीडीपी का पचासी प्रतिशत जी ट्वेंटी में है। उन्नीस सौ निन्यानवे में फाउंड किया गया था, उन्नीस सौ संतानवे के क्राइसिस के बाद, और 2008 में फर्स्ट लीडर समिट हुआ था। 2008 में फर्स्ट लीडर समिट हुआ था और उन्नीस सौ निन्यानवे में इसको स्थापित किया गया था उन्नीस सौ संतानवे के एशियाई वित्तीय संकट के उपरांत। इसमें कुल 20 देश हैं, जैसे एक ऑस्ट्रेलिया है। अभी ऑस्ट्रेलिया और भारत के साथ एक समझौता भी हुआ है जहां ऑस्ट्रेलिया ने भारत के कॉलेजों से प्राप्त डिग्री को मान्यता देने की बात किया है, यानी आप भारत के कॉलेजों की डिग्री ऑस्ट्रेलिया में भी मान्य होगी। दूसरा है अर्जेंटीना।
तुर्की, अभी तुर्की चर्चा में था क्योंकि तुर्की में भूकंप भूकंप का सामना किया था, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदा का सामना किया था। और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो रेसेप तैयब एर्दोगन हैं और रेसेप तैयब एर्दोगन जो यहाँ के राष्ट्रपति हैं और ये अभी भूकंप का सामना किया था। जापान, जापान अब बूढ़ा होता जा रहा है, दुनिया के तेजी से बूढ़ी होती जनसंख्या जापान की है। Canada, Germany, Brazil, United Kingdom, South Africa, France, Italy, Saudi Arabia, India, Indonesia, China, Mexico, Russia, European Union, South Korea and the USA, ये कुल 20 मेंबर हैं किसके? जी ट्वेंटी के। अभी अगर मेंबर अगर आप देखो मैप पे तो आप देख सकते हो नॉर्थ अमेरिका से बात करें तो नॉर्थ अमेरिका से तीन है, कनाडा, यूएस और मैक्सिको। हाँ बिल्कुल ठीक कहा आपने, अब तुर्की का नाम बदल करके तुर्की कर दिया गया है। तो नॉर्थ अमेरिका से कॉन्टिनेंट से तीनों देश है, जबकि साउथ अमेरिका अमेरिकन कॉन्टिनेंट से दो देश है, एक ब्राजील है और दूसरा अर्जेंटीना है, एक ऑस्ट्रेलिया है और साउथ ईस्ट एशिया से बात करें तो इंडोनेशिया है। अब जो ब्लू कलर में दिख रहा है एक्चुअली ये गेस्ट कंट्री है, ये मेंबर नहीं है, यानी वियतनाम, सिंगापुर मेंबर नहीं है, केवल इंडोनेशिया है साउथ ईस्ट एशिया से। फिर जापान है, साउथ कोरिया है, पब्लिक रिपब्लिक चाइना है और पश्चिमी एशिया से देखें तो सऊदी अरेबिया है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से देखें तो साउथ अफ्रीका है और यूरोप से देखें तो यूरोप में जर्मनी है, यूके है, फ्रांस है, इटली है, ये देखने को मिलते हैं। और एशिया से देखें तो रसिया, तुर्की और इंडिया, ये सभी इसके मेंबर हैं। तो एक बार मेंबर को भी ध्यान रखना। होता क्या है कि आप उसे, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि which one of the following is not a member of the G twenty. तो वैसे प्रश्नों के उत्तर देने में आप एक बार इन मैप के थ्रू अपने कॉन्शियस माइंड को तैयार रखोगे तो चीजें ठीक हो जाएंगी। अब आप यहां पे देख सकते हो इंडिया 2023 में अध्यक्षता कर रहा है, 2022 में इसकी अध्यक्षता इंडोनेशिया के पास थी और 2024 में अध्यक्षता किसके पास होगी? ब्राजील के पास होने वाली है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि अगर आप 69th BPSC की तैयारी कर रहे हो और बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ गहराई में उतरकर चीजों को पढ़ना और समझना चाहते हो तो आप हमारे कोर्सेज 69th GS foundation के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को एक बेहतर दिशा दे सकते हो। कोर्स से जुड़ने वक्त आपको शशि कूपन कोड को यूज करना है ताकि एक्स्ट्रा डिस्काउंट को आप अवेल कर सको। कोर्स का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां पे जाके क्लिक करके कोर्स में शामिल हो सकते हो। चलिए तीसरे नंबर प्रश्न पर आते हैं। हाल ही में खबरों में रही कार टी सेल थेरेपी निम्नलिखित में से किस बीमारी से लड़ने में मददगार हो सकती है? यानी अभी चर्चा में रहा है कार टी सेल थेरेपी, यानी कि टी सेल क्या है? ये जो व्हाइट ब्लड सेल होता है ना, उसमें टी लिम्फोसाइट होती है। जो लिम्फोसाइट है वो टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट होती है, और जो टी लिम्फोसाइट होती है वो कैंसरस और एड्स जैसी बीमारियों से लड़ने में मददगार होती है। किसमें? कैंसरस और एड्स जैसी बीमारियों से लड़ने में मददगार होती है। तो आप देखोगे कि ये कैंसर को करता है। अब कैंसर क्या है? देखो, कैंसर एक बीमारी है और यह कोशिका की अनियंत्रित वृद्धि को दिखाता है। ये कैसी बीमारी है? ये कोशिका यानी कि सेल की अनियंत्रित वृद्धि की बात करता है, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ की बात करता है। हमारी कोशिका क्या होती है? अगर आप देखो, शरीर का जो सबसे छोटा पार्ट है, the smallest unit of life is cell, कोशिका है। और अगर मैं इसे हाथ को रब किया तो बहुत सारे कोशिका डैमेज हो गया होगा। फिर ये हमारी बॉडी की ये तरी, मतलब क्षमता है कि वो क्या करती है, उसको रीडेवलप कर लेती है, कोशिकाओं का फिर से पुनर्निर्माण होता रहता है। तो वही देखने को मिलता। लेकिन जब कोशिकाओं का निर्माण जो है वो अनकंट्रोल्ड हो जाए, कंट्रोल्ड वे में नहीं हो, अनकंट्रोल्ड होने लगे, तो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ की वजह से, ध्यान रखना, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ के वजह से ट्यूमर जैसी समस्या क्रिएट होती है और वही कैंसर है। वही क्या है? वही कैंसर है। ये अनियंत्रित वृद्धि ये ट्यूमर को जन्म देती है, ट्यूमर को जन्म देती है, तो उसी को क्या कहते हैं? कैंसर नामक बीमारी कहा जाता है। अब कैंसर की बीमारी के लिए दो इलाज पहले से देखने को मिलता है, यानी कि इस जो खतरनाक बीमारी है जो व्यक्ति का जान ले लेता है, तो इस बीमारी का जो इलाज था अभी तक दो तरीके से किया जा रहा था, दोनों के बहुत एक तरह से साइड इफेक्ट देखने को मिलता था। एक जो था, एक को हम कीमोथेरेपी के नाम से जानते हैं, जिसमें कीमोथेरेपी रेडियो एक्टिव एलिमेंट के माध्यम से क्या किया जाता था, कीमो किया जाता था। जो कैंसरस सेल होते थे उसको नष्ट किया जाता था, हटाया जाता था, तो कीमोथेरेपी होता था। अब लेकिन इस कीमोथेरेपी के बहुत सारे निगेटिव कंसिक्वेंसेज देखने को मिलते थे। अब दूसरा देखने को मिलता है, सेकेंड जो है उसे इम्यूनोथेरेपी कहते हैं। सेकेंड क्या था? इम्यूनोथेरेपी कहा जाता था। इसमें मेडिसिन डाला जाता था शरीर में, ड्रग डाला जाता था और ड्रग के माध्यम से शरीर की इम्यून, इम्यून क्षमता को बढ़ा करके चीजों को ठीक करने की कोशिश किया जाता था। परंतु बहुत ज्यादा ड्रग कंज्यूमन, कंज्यूम करने से भी बड़ी समस्या होती थी। तो ये आपको ध्यान रखना, केमोथेरेपी या इम्यूनोथेरेपी। अब एक तीसरा आ गया है, अब जो थर्ड आया है जो कि अच्छा है इन दोनों से, और उसे ही कार टी सेल थेरेपी कहा जाता है। कार टी सेल थेरेपी कहा जाता है। ये जो देखो साथियों, एक बात ध्यान रखना, जो टी सेल होता है ना, ये हमारे बॉडी में होता है। हमारा जो व्हाइट ब्लड सेल होता है, इसको देखिए, white blood cell, white blood cell को क्या कहते हैं? श्वेत रक्त कोशिका कहा जाता है। क्या कहा जाता? श्वेत रक्त कोशिका कहा जाता है। हमारे ब्लड के कितने कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं? तीन होता है। एक होता है रेड ब्लड सेल आरबीसी, जिसे हम इरिथ्रोसाइट्स कहते हैं, और आरबीसी जो होता है इसमें हेमोग्लोबिन्स होते हैं और वो ऑक्सीजन के सप्लाई में हेल्पफुल होता है। प्लेटलेट्स जो होता है वो थ्रोम्बोसाइट्स होता है, वो ब्लड क्वालिटी क्लॉटिंग में हेल्प करता है। और व्हाइट ब्लड सेल जो ल्यूकोसाइट होता है, इसे बॉडीगार्ड ऑफ द, इसे बॉडीगार्ड कहा जाता है, शरीर का बॉडीगार्ड है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करता है, इसे ल्यूकोसाइट कहा जाता है। इस पांच प्रकार के होते हैं, न्यूट्रोफिल होता है, इओसिनोफिल होता है, बेसोफिल होता है, लिम्फोसाइट होता है और मोनोसाइट होता है। और वही है इसमें एक लिम्फोसाइट जो रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए होता है। तो एक टी लिम्फोसाइट होता है, एक बी लिम्फोसाइट होता है। तो जो टी लिम्फोसाइट होता है, जैसा कि मैंने बताया कि वो कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ता है, तो अब इसी टी लिम्फोसाइट के जरिए कैंसर का इलाज ढूंढा गया है और वही चर्चा में था जिसे कार टी सेल थेरेपी के नाम से जाना जाता है। आप इसे देख सकते हो, CAR T cell therapy making a living drug, एक तरह से लिविंग ड्रग है। T cell are type of blood cell extracted from the patient blood, यानी कि रोगी के शरीर से ही ये टी सेल को प्राप्त किया जाता है और इसे जेनेटिकली मॉडिफाइड करके इस तरह से डिजाइन करके बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है ताकि क्या किया जा सके, ताकि बॉडी में जाकर के कैंसरस सेल जो होता है उसको डैमेज कर सके। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो अभी हाल ही में ये चर्चा में रहा था कार टी सेल थेरेपी, इसको आप याद रखिएगा। ठीक है, आप देखो भारत में एक वर्ष में जो, अ, एनुअल इंसिडेंस होते हैं कैंसर के, वो लगभग ग्यारह लाख सत्तावन हजार दो सौ चौरानवे लोगों को कैंसर होता है, जिसमें से आप देखोगे सात लाख चौरासी हजार आठ सौ इक्कीस लोग प्रत्येक वर्ष कैंसर की वजह से अपनी जान गंवा देते हैं, यानी कि 50% मोर्टालिटी रेट देखने को मिलता है। अब इस, अ, के डेवलप होने से शायद अब मोर्टालिटी रेट को कम करने में डॉक्टरों को मदद मिलेगी। नेक्स्ट है।
निम्नलिखित में से किस ईंधन का कैलोरी मान सबसे अधिक होता है? कैलोरी मान का मतलब होता है कि किलो जूल पर केजी, एक केजी ईंधन को जलाने पर कितना किलो जूल ऊर्जा उत्पन्न होगा, उसे ही कैलोरी मान कहा जाता है, कैलोरीफिक वैल्यू कहा जाता है। अब बताओ कि किसका कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होता? क्या कोयला और पेट्रोल में से किसका कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होगा? ऑटोमेटिकली पेट्रोल का कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होगा, फिर सीएनजी का इन दोनों से ज्यादा होगा और हाइड्रोजन का सबसे ज्यादा होगा कैलोरीफिक वैल्यू। अगर मैं इस कैलोरीफिक वैल्यू को सेट करूं तो आप देख सकते हो कि सबसे ज्यादा हाइड्रोजन का होगा, हाइड्रोजन के बाद सीएनजी होगा, सीएनजी के बाद पेट्रोल होगा और पेट्रोल के बाद कोयला होगा। पेट्रोल के बाद क्या होगा? कोयला होगा। इस प्रकार से आप चीजों को क्या रख सकते हो, याद रख सकते हो। ये क्या है? कैलोरी, कैलोरी मान है। आपसे ये इतना भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि कैलोरी मान का मतलब क्या होता है, तो एक केजी, ध्यान रखना, एक केजी ईंधन को जलाने पर कितना किलो जूल ऊर्जा की उत्पत्ति होती है, उसे ही कैलोरी मान कहा जाता है। यानी कि हाइड्रोजन, सीएनजी, पेट्रोल और कोयला देखने को मिलता है। इसका उत्तर डी सही होगा। आप यहां पे देख सकते हो कि जैसे काऊ डंग केक, अरे काऊ डंग केक है आजकल अमेजन वाला ना, इसको खूब महंगे कीमत पर बेच देता है। आप सोचो कि इंसान गाय का, हमारे यहाँ ना, हमारे तो मगही में इसको गोईठा कहते हैं और वैसे थोड़ा ठीक ठाक भाषा में कहें तो इसको उपला कहा जाता है, उपला। और आपको तो पता ही है कि भारत एक ऐसा देश है जहां गोबर को भगवान कहा जाता है और इंसानों को अछूत कहा जाता है। अजब का देश है, क्योंकि हमारा संस्कृति भी थोड़ी एकदम मिली जुली, एकदम सम्मिश्रित संस्कृति है। तो उपला, अब तो अमेजन वाला इसको क्या करता है, पैक वैक करके पूरा एकदम से बड़ी महंगी महंगी कीमत पर बेचता है। आप लोग भी चाहो तो इसके बेचने में काम कर सकते हो, ये भी अच्छा एम्प्लॉयमेंट का जरिया हो सकता है पैसा कमाने का। तो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत कम होती है, 6000 से 8000 किलो जूल पर केजी होती है। इसलिए आपने गांव में देखा होगा कि पहले लोग जब जलावन यानी कि इन उपलों वगैरह का यूज करते थे खाना बनाने के लिए, तो धुआं बहुत ज़्यादा होता था और उष्मा कम होता था, तो कैलोरीफिक वैल्यू उसकी कम होती है। उसके बाद ऊँट देखोगे, ऊँट की जो कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो 17,000 से 22,000 किलो जूल पर केजी होती है, जो कि काऊ डंग से ज़्यादा होता है। तीसरा होता है कोल, इसका ज्यादा होता 25,000 से 33,000 किलो जूल होता है। पेट्रोल 45,000 किलो जूल होता है, केरोसिन 45,000, डीजल 45,000, यानी पेट्रोल, केरोसिन और डीजल ये तीनों तीनों एक ही कैलोरीफिक वैल्यू होता। लेकिन मीथेन का ज्यादा होता है, मीथेन का 50,000 कैलोरीफिक वैल्यू होता है।
सीएनजी का भी पचास हजार होता है, एलपीजी का पचपन हजार होता है और बायोगैस का पैंतीस हजार से चालीस हजार और हाइड्रोजन का डेढ़ लाख होता है कैलोरीफिक वैल्यू। तो आप सोच सकते हो कि बहुत ज्यादा कैलोरीफिक वैल्यू हाइड्रोजन ईंधन का होता है। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किस ईंधन का कैलोरीफिक वैल्यू क्या है। अगला है डीजी क्लेम किस योजना के तहत शुरू किया गया है। डीजी क्लेम अभी हाल ही में आपने देखा कि असमय बारिश ने रबी फसल को चौपट कर दिया। किसान अब मुश्किल की हालात में है। अगर किसानों को उचित कीमत नहीं मिल पाएगा, इस जो क्षति हुआ है रबी फसल की, अगर उनकी क्षतिपूर्ति नहीं किया जाएगा तो उनके पास खरीफ फसल को लगाने के लिए पैसे नहीं रह जाएंगे। और भारत आज भी किसानों का देश है, आज भी भारत की अर्थव्यवस्था कृषि के द्वारा ही तय होती है। तो किसानों को तो सपोर्ट करना जरूरी है, लेकिन होता क्या था ना कि ये जो बीमा कंपनी वाले लोग होते थे वो किसानों को सही तरीके से उनके बीमा का जो लाभ होता था वो नहीं दिया करते थे। अब इस इंश्योरेंस क्लेम को ठीक से ट्रैक करने के लिए, ताकि किसानों को बीमा क्लेम प्राप्त करने में कोई समस्या ना हो, और इसी के लिए डीजी क्लेम शुरू किया गया है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। हाल ही में जो कृषि मंत्री हैं नरेंद्र तोमर जी, उन्होंने डीजी क्लेम को शुरू किया, जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत क्लेम को ट्रैक करेगा ताकि किसानों को नियत समय पर उनका क्लेम उपलब्ध कराया जा सके। ठीक है साथियों, ये ध्यान रखना। और ठीक तो बिल्कुल नहीं है। और क्यों ठीक नहीं है? क्योंकि आप सब वीडियो को लाइक नहीं करते हो, है ना, आप सब वीडियो को लाइक नहीं करते हो इसलिए ठीक नहीं है। चलो अगले प्रश्न की बात करते हैं और प्रश्न इस पहले इसको समझते हैं। देखो, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आत्मविश्वास से भरपूर हमारा अन्नदाता किसान, अब फसलें हैं सुरक्षित और चेहरे पर मुस्कान। 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा इस प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को लाया गया था। इसका क्या था कि उपज के पूरे मूल्य का बीमा कराया जाएगा। ऐसा नहीं है कि उपज के थोड़े से मूल्य का बीमा होगा, बल्कि उपज के पूरे मूल्य का बीमा कराया जाएगा। बीमित मूल्य कम नहीं किया जाएगा, इंसो-, जो इंश्योर्ड वैल्यू होगा वो कम नहीं होगा, जितना होगा उतना मिलेगा। हर तरह के अनाज, तिलहन और सालाना व्यावसायिक फसल का बीमा होगा, सबका बीमा कराया जाएगा। फसल बुवाई से पहले खड़ी फसल और कटी फसल में जोखिम का बीमा कवर होगा। यानी फसल बुवाई से पहले, बुवाई करने से पहले सूखा पड़ गया तब भी कवर होगा। खड़ी फसल है, जैसे अभी रबी की फसल खेतों में थी, चौपट हो गई, कटाई के बाद जब तक घर सुरक्षित नहीं पहुंच जाता है तब तक इस बीमा में कवरेज दिया जाता है। इसके अंतर्गत आप देखो, खाद्यान्न और तिलहन फसल के लिए एक मौसम एक दर रखा गया है। खरीफ फसल के लिए दो प्रतिशत प्रीमियम राशि रखा गया है, यानी जो खरीफ फसल है, चाहे खाद्यान्न हो या अनाज हो या तिलहन हो, दो प्रतिशत के दर से प्रीमियम का भुगतान करना पड़ेगा। और अगर देखा जाए रबी फसल है तो डेढ़ और व्यावसायिक फसल है तो पांच प्रतिशत के हिसाब से प्रीमियम देना होगा। और जो बाकी जो प्रीमियम की सरकार जो रकम होती है वो सरकार के द्वारा भुगतान किया जाता है। तो आप देखो यहाँ पे ये क्या है, P M B, P M F B Y, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना दो हज़ार सोलह में शुरू किया गया था कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। इसके अंतर्गत दो योजना जो पहले से सरकार की चल रही थी, एक राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना और दूसरा संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना, इन दोनों को मर्ज करके प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को लाया गया था। अधिसूचित क्षेत्रों में अधिसूचित फसल उगाने वाले पट्टेदार, जोतदार किसानों सहित सभी किसान कवरेज के लिए पात्र हैं, यानी कि सारे किसानों को इसके अंतर्गत कवरेज किया गया है। अब देखो उद्देश्य क्या था इसका। उद्देश्य था कि प्राकृतिक आपदाओं, जितने भी नेचुरल डिजास्टर्स होता है, इवन की जो कीट और रोगों से भी फसल खराब हो जाता है, उनके लिए भी बीमा किसानों को प्रदान करना, ताकि किसानों की आय को एक अस्थिर आय सुनिश्चित किया जा सके और किसानों के पास पैसा रहेगा तो वो जो न्यू एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी है उनको अडॉप्ट कर सकेंगे, जिससे उत्पादन को भी बढ़ाना आसान होगा। यानी कृषि क्षेत्र के लिए एक ऋण प्रवाह भी सुनिश्चित करना, ये उद्देश्य रखा गया था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने अरुधरा के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किया है। ये अरुधरा क्या है? नाम रखा गया है अरुधरा। अरुधरा क्या है? ठीक है साथियों, ये अरुधरा क्या है? देखो अरुधरा एक रडार है। ये क्या है? एक रडार है। और कैसा रडार है? तो ये four D multi function, four D Multi function phased array radar radar है। देखो ये बेसिकली स्वदेशी रूप से विकसित है, स्वदेशी है क्योंकि इसको डीआरडीओ द्वारा बनाया गया है, डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है, यानी कि developed by the DRDO. Air force के द्वारा पहले ही इस अरुधरा रडार का परीक्षण किया जा चुका है, टेस्ट किया जा चुका है, ये ऑलरेडी टेस्टेड है। दूसरा यहाँ पे देखें, इसका जो निर्माण है वो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा किया जाएगा, यानी कि बीईएल के द्वारा इसका निर्माण किया जाएगा। निर्माण बीईएल द्वारा, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा इसका निर्माण किया जाने वाला है। यहाँ पे साथियों एक बात याद रखिएगा, हाल ही में सरकार ने इस अरुधरा को शामिल करने के लिए, किसान ने अरुधरा को शामिल करने के लिए तैंतीस सौ करोड़ रुपया के साथ एक अनुबंध किया है बीईएल के साथ, ताकि अरुधरा को शामिल किया जा सके। तो ये अरुधरा अभी चर्चा में रहा है और इसीलिए इस पर प्रश्न भी बनता है। ठीक है, तो आप ध्यान रखना, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है कि अभी चर्चा में रहता है डीआरडीओ के द्वारा ये इंडिजिनसली डेवलप्ड है और यह हमारे सैन्य क्षमता में वृद्धि करेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ये देखो अरुधरा रडार है, आप इसे देख सकते हो। रडार क्या होता है? जो ऑब्जेक्ट का पता लगाता है। नेक्स्ट है विश्व जल रिपोर्ट 2023। देखो हाल ही में 22 मार्च को न केवल बिहार दिवस मनाया गया, जबकि 22 मार्च को विश्व जल दिवस भी मनाया गया, वर्ल्ड वाटर डे भी मनाया गया। और विश्व जल दिवस पर हम जल के बचाव की बात करते हैं, विश्व जल दिवस। ठीक है, तो इसी विश्व जल दिवस के मौके पर यूनेस्को के द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया गया, जिसे विश्व जल रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। इस विश्व जल रिपोर्ट के अनुसार विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध नहीं है, यानी कि इस रिपोर्ट में कुछ बड़ी गंभीर बातें सामने आई। और जहां यह सामने आया कि 26% के पास स्वच्छ पेयजल उपलब्ध नहीं है और 46% के पास बेहतर स्वच्छता उपलब्ध नहीं है, जबकि जितने भी जल से संकटग्रस्त लोग हैं उसमें से 80% लोग एशिया के क्षेत्रों में रहते हैं और 2050 तक भारत में जो पेयजल की किल्लत है वो बहुत ज़्यादा होने वाली है। चिंताजनक स्थिति पर भारत में पेयजल की जो स्थिति है वो पहुंचने वाला है। और ये हम सभी भारतीयों के लिए एक वार्निंग कॉल है कि अगर हम भारतीय अभी समय रहते नहीं समझे और जल को बचाना शुरू नहीं किया तो ये मानिए कि भारत में जो अगली लड़ाई होगी शायद गृह युद्ध भी हो सकता है जल के लिए। जो अमीर होगा वो डोमिनेट करके जल को अपने हिस्से में प्राप्त कर लेगा, लेकिन जो गरीब होगा वो फिर से, वो देखते हो हॉलीवुड में बहुत सारा सिनेमा होता है, अमीर गरीब के बीच की जो कमियां दिखाया जाता है ऑक्सीजन वगैरह पर, कुछ वही अवस्था देखने को मिल सकता है जिस प्रकार से चीजें बिगड़ रही हैं। तो ये इसका उत्तर 26% हो जाएगा। देखो, न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र 2023 वाटर कॉन्फ्रेंस में यूनेस्को के द्वारा पेश किया गया एक रिपोर्ट बताता है कि दुनिया के एक महत्वपूर्ण हिस्से के लोगों को अभी भी सुरक्षित पीने का पानी और पर्याप्त सुरक्ष-, स्वच्छता की व्यवस्था उपलब्ध नहीं है। वैश्विक जनसंख्या का 26% सुरक्षित पीने के पानी से वंचित है, जबकि 46% जनसंख्या अच्छी तरह से स्वच्छता प्राप्त नहीं है, उसके पास जो सैनिटेशन फैसिलिटी अवेल नहीं है। 2050 तक देखा जाए, 2015 तक, 50 तक विश्व की लगभग आधी शहरी जनसंख्या को जल की समी-, कमी का सामना करना पड़ेगा, जो 2016 में तीसरे हिस्से से बढ़ जाएगा। इस संबंध में भारत एक ऐसा देश है जो सबसे ज्यादा प्रभावित होने की उम्मीद बताया जा रहा है और ये विश्व जल रिपोर्ट में यह मामला सामने आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार प्राचीन शारदा पीठ मंदिर, भारत सरकार प्राचीन शारदा पीठ मंदिर के लिए कॉरिडोर खोलने की योजना बना रही है। अभी हाल ही में आपने देखा कि गृह मंत्री के द्वारा शारदा पीठ की बात किया गया। शारदा लिपि जो है वो कश्मीर की मूल लिपि है और हाल ही में गृह मंत्री जी ने कहा कि शारदा लिपि कश्मीर की मूल लिपि है और इसे मां शारदा के आशीर्वाद से बनाया गया था। वहीं पे एक मंदिर है शारदा मंदिर, यानी कि जो मां सरस्वती का मंदिर है, जो कि वर्तमान में पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में लोकेटेड है, यानी कि पाक अधिकृत कश्मीर में लोकेटेड है। अब इस शारदा पीठ कॉरिडोर की खोलने की पुनः योजना बनाई जा रही, क्योंकि 370 हटाने के बाद इसे बंद कर दिया गया था, अब इसे वापस खोलने की बात उठाई जा रही है। तो ये क्या है? ये पाक अधिकृत कश्मीर में है शारदा पीठ। अब इसे, इसका रिकंस्ट्रक्शन किया गया है, इसे पुनर्निर्माण किया जा रहा। ये देख सकते हो शारदा पीठ टेम्पल पीओके इस प्रकार से जीर्ण शीर्ण अवस्था में यह शारदा की मंदिर है, मां सरस्वती की मंदिर है और अब इसे रीडेवलप किया जाएगा, रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। तो देखो, भारत सरकार प्राचीन शारदा पीठ मंदिर के लिए पीओके में एक कॉरिडोर खोलने की योजना बना रहा है, एक कॉरिडोर की योजना बना रहा है।
केंद्र सरकार की योजना, देखो पंजाब में ऑलरेडी करतारपुर साहब कॉरिडोर बनाया गया था, जो भारत और पाकिस्तान के जो सिख गुरुद्वारों को जोड़ने का काम करता था, और उसी के तर्ज पर अभी दूसरा धार्मिक कॉरिडोर बनाया जाएगा जो दो देशों को, भारत और पाकिस्तान को जोड़ने का काम करेगा। हालांकि जो पीओके है वो तो पाकिस्तान का हिस्सा है नहीं, वो तो भारत का ही हिस्सा है। उसने तो कबीलाई युद्धों के बाद क्या किया था, उस पर अधिकार कर लिया था। देखो शारदा पीठ के बारे में ध्यान रखना, शारदा पीठ हिंदू समुदाय के लिए एक पवित्र स्थल है, क्योंकि मां सरस्वती की पूजा हम सब करते। पीठ का मतलब होता है एक मंदिर ना। यह नियंत्रण रेखा के साथ जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के तितवाल गांव में पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में नीलम घाटी में लोकेटेड है। यहां पे किशन गंगा नदी प्रवाहित होती है। श्रृंगेरी मठ द्वारा शारदा मां की मूर्ति दान में दी गई थी और अब यहाँ पे स्थापित की गई है। यहाँ पे फिर से मंदिर बन रहा और एक कॉरिडोर डेवलप किया जा रहा है, तो ये एक अच्छी बात भी है। नेक्स्ट जो है साथियों वो है लंबी पूंछ वाली बत्तख। अब ये चर्चा में रहा था और ये काफी महत्वपूर्ण चीजें थी, इसलिए आज के सेशन में मैंने इन सभी को शामिल कर लिया है। लंबी पूंछ वाली बत्तख की प्रजाति किस झील में 116 साल बाद देखी गई है? एक जम्मू कश्मीर के वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर थे, उन्होंने ही एक तस्वीर जारी खींचा, तभी पता चला कि एक लंबी पूंछ वाली बत्तख का पता चला है और ये कश्मीर के बूलर झील में पता चला है। कहां पे? कश्मीर के बूलर झील में पता देखने को मिला है। तो आप ध्यान रखना, वहीं पे देखने को मिला। और बूलर झील कहाँ है? कश्मीर में है। ये कहाँ पे है? कश्मीर में है। आप इस नक्शे में देख सकते हो, इसे घर पे आप आराम से पढ़ लीजिएगा। ये है बूलर लेक जो कश्मीर में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है उष्मा की वह मात्रा जो किसी ईंधन के एक ग्राम, है ना। देखो एक कमेंट है, क्योंकि सर किसी का भी बात नहीं सुनते, अपने पढ़ाते जाते हैं रंजन। अच्छा भाई, ये रंजन कौन है? सवाल है कि सर पीओके कब आजाद होगा, हमें वहां के जमीन पर कब्जा करना है। अरे आज तुम चाह लो आज आजाद करा देंगे, है ना। बिहार की आबादी कितनी है? बिहार में चौदह करोड़ लोग हैं, क्योंकि बिहार मेहनती राज्य है। तो चौदह करोड़ लोग अगर चाह लें, अगर हम कभी सवेरे उठ करके खुरपी अपना जो भाला हथियार लेके पहुंच जाएं तो पीओके को आजाद करा लेंगे। तो जब तुम कहो निकला जाएगा, पीओके को आजाद करा लिया जाएगा, है ना।
बताओ टेंथ नंबर, उष्मा की वह मात्रा जो किसी ईंधन के एक ग्राम की हवा अथवा ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के फलस्वरूप प्राप्त होती है कहलाती है। क्या कहलाती है? तो उसे कैलोरी मान कहा जाता है। अभी तो हमने चर्चा किया था, उसे क्या कहते हैं? कैलोरी मान कहा जाता है। माफी चाहूंगा, क्या उष्मा की वह मात्रा जो किसी ईंधन के एक ग्राम की हवा अथवा ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के फलस्वरूप प्राप्त होती है उसे उष्मीय ताप कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? उष्मीय ताप कहा जाता है। यानी कि जब आप ईंधन को जलाते हो जो ताप प्राप्त होता है, जो हीट एनर्जी प्राप्त होता है, उसी को हम कहते हैं। तो ये टेंथ नंबर क्वेश्चन का उत्तर था। चलिए अब वापस से महत्वपूर्ण सवालों पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है, एबी रक्त समूह के लोग सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता होते हैं। एबी यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, बिल्कुल ठीक है। जो एबी होता है वो यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, यानी कि कथन तो बिल्कुल सही है। दूसरा है, रक्त समूह एबी का लाल रक्त कोशिका में कोई एंटीजन नहीं होता, क्या यह सही है? क्या एबी रक्त, एबी ब्लड में, एबी ब्लड ग्रुप में एंटीजन नहीं पाया जाता है? नहीं, एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है, इसीलिए उसका समूहन किसी के साथ नहीं होता है और इसीलिए एबी ब्लड ग्रुप के लोग किसी भी ब्लड ग्रुप के बॉडी ब्लड को अपने बॉडी में इंजेक्ट कर सकते हैं। तो बी तो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, और यानी कि हमारा ए सही है परंतु आर गलत है, क्योंकि एबी ब्लड ग्रुप में एंटीजन नहीं होता बल्कि एंटीबॉडी नहीं होता है। ठीक है, एंटीजन होता है, एंटीबॉडी नहीं होता है। आप ये देख सकते हो, जैसे ये है group A red blood cell type और ग्रुप ए। अब यहां देखो ए ब्लड ग्रुप में एंटीबॉडी होता है, हाँ जस्ट अपोजिट होता है। ग्रुप ए में बी एंटीजन होता, क्या होता है? बी एंटीबॉडी होता है, और बी ब्लड ग्रुप में ए एंटीबॉडी होता है, ध्यान रखना। लेकिन ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है। याद कैसे रखोगे? अगर हम ए रक्त समूह की बात करें तो उसमें एंटीबॉडी बी होगा और बी ब्लड ग्रुप में एंटीबॉडी ए होगा, जबकि ए बी में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है और ओ में एंटीबॉडी ए और बी होता है। वहीं एंटीजन की बात करें तो ब्लड ग्रुप ए में ए एंटीजन, बी में बी एंटीजन, ए बी में ए बी एंटीजन और ओ में कोई एंटीजन नहीं होता है। इसलिए जो ओ होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है। ओ यूनिवर्सल डोनर क्यों होता है? ओ इसलिए यूनिवर्सल डोनर है क्योंकि उसमें एंटीजन नहीं पाया जाता है, तो उसे किसी को भी चढ़ा देंगे। और ए बी यूनिवर्सल एक्सेप्टर क्यों है? क्योंकि उसमें एंटीबॉडी नहीं होता, इसलिए किसी का भी खून ए बी ब्लड ग्रुप वाले लोगों को चढ़ाया जा सकता है। जैसे कि मैंने पहले भी योद्धा के क्लास में बताया था कि मेरे भाई का ब्लड ग्रुप ओ है जबकि मेरा ब्लड ग्रुप ए बी है, तो मैं यूनिवर्सल एक्सेप्टर हूं और मेरा भाई यूनिवर्सल डोनर है, क्योंकि ओ ब्लड ग्रुप के लोगों में उसके खून में एंटीजन नहीं होते हैं, और जबकि ए बी ब्लड ग्रुप के खून में एंटीबॉडी नहीं होता है। आप यहां पे ब्लड ग्रुप को भी देख सकते हो, जैसे ब्लड ग्रुप ओ वाले को किसको खून दे सकता है, तो सबको खून दे सकता है, है ना। जिसका अगर ओ ब्लड ग्रुप है वो सबको खून चढ़ा सकता है, जिसको इच्छा करे उसको चढ़ा देगा। और खास करके ओ निगेटिव वाला तो और ज्यादा खतरनाक होता है। ओ निगेटिव जो होता है ना, उसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ये क्या है? ओ वाला सर्वदाता रक्त समूह है, सर्वदाता रक्त समूह के नाम से जानते हैं, यूनिवर्सल ब्लड डोनर के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब ओ ओनली ये किससे खून प्राप्त करेगा? ओ निगेटिव वाला केवल ओ निगेटिव से खून प्राप्त करेगा, किसी और का खून इसको चढ़ाया नहीं जा सकता। इसे रेयर ब्लड ग्रुप भी कहते हैं। ओ निगेटिव को रेयर ब्लड ग्रुप के नाम से जाना जाता है, ये ध्यान रखना साथियों, ये रेयर ब्लड ग्रुप है। जबकि ओ पॉजिटिव की बात करें तो ये ए बी पॉजिटिव को दे सकता है, ए पॉजिटिव को दे सकता, बी पॉजिटिव को दे सकता, ओ पॉजिटिव को दे सकता, लेकिन ओ नेगेटिव को नहीं दे सकता है, क्योंकि ओ नेगेटिव केवल ओ नेगेटिव खून को ही प्राप्त करेगा। ये जो प्लस और माइनस जो मैं बता रहा हूं ना, इसे आर एच फैक्टर कहा जाता है। क्या कहा जाता? आर एच फैक्टर कहा जाता है। आर एच फैक्टर ये पहली बार रिसस नामक बंदरों में पता लगाया गया था और इसी के आधार पर पॉजिटिव और नेगेटिव ब्लड ग्रुप की बात करते हैं। अब यहां देखो, जो ए है, ए नेगेटिव है, ए नेगेटिव ए बी नेगेटिव को दे सकता है, ए बी पॉजिटिव को दे सकता, ए प्लस को दे सकता, ए माइनस को दे सकता, और ले किससे सकता है तो ओ नेगेटिव से तो सबको ही ले सकता है, और ए नेगेटिव से केवल ले सकता है। ये भी खतरनाक ग्रुप है एक तरह से देखा जाए तो, दो ही से ले सकता है, ओ नेगेटिव और ए नेगेटिव से, लेकिन दे सकता है ए बी को नेगेटिव को, ए बी पॉजिटिव को, ए पॉजिटिव को, ए नेगेटिव को। जबकि आप देखो ए पॉजिटिव ब्लड ग्रुप की बात करें तो ये ए बी पॉजिटिव को दे सकता और ए पॉजिटिव को दे सकता, नेगेटिव वालों को नहीं देगा। यानी पॉजिटिव वाला नेगेटिव वाला को कभी खून दे ही नहीं सकता, केवल ओ नेगेटिव ऐसा ग्रुप है जो सबको दे सकता है। जबकि ले किससे सकता है तो ओ नेगेटिव से तो ले ही सकता, ओ पॉजिटिव से भी ले सकता है, ए नेगेटिव से भी ले सकता और ए पॉजिटिव से भी ले सकता। यानी पॉजिटिव वाला नेगेटिव से भी ले लेगा, लेकिन देगा नेगेटिव को नहीं। बी नेगेटिव, बी नेगेटिव को दे सकता, बी पॉजिटिव को दे सकता, और ए बी नेगेटिव और ए बी पॉजिटिव को दे सकता, और ले किससे सकता है? ओ नेगेटिव से, बी नेगेटिव से। बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव को दे सकता है, ए बी पॉजिटिव को दे सकता, ले सकता है O negative, O positive, B negative, B positive. और A B negative, A B negative को दे सकता, ए बी पॉजिटिव को दे सकता, लेकिन ले सकता है ओ निगेटिव से, ए निगेटिव से, बी निगेटिव से, ए बी निगेटिव से। और ए बी पॉजिटिव जो होता है ये ए बी पॉजिटिव ओनली दे सकता है किसको? केवल ए पॉजिटिव से, लेकिन ले सकता है सबसे। इसे यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा जाता है, सर्वग्राही कहा जाता है।
और मेरा ब्लड ग्रुप यही है, ए बी पॉजिटिव है। मेरा ब्लड ग्रुप क्या है? यही पॉजिटिव है। मैं सभी से ब्लड ले सकता हूं, लेकिन दे केवल ए बी पॉजिटिव वालों को ही सकता हूं। ये बात ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध करता है? प्रश्न क्या पूछा है? प्रश्न पूछा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जाति, लिंग, धर्म, वंश और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध करता है? क्या करता है? तो इसमें कौन सा आर्टिकल हो जाएगा? आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 किसकी बात करता है? आर्टिकल 14 की बात देखोगे साथियों, ये बात करता है समानता की, का, कानून के समक्ष समानता और कानूनों का समान संरक्षण। कानून के समक्ष समानता व कानूनों का समान संरक्षण की बात करते हैं, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करते हैं, कानूनों का समान संरक्षण की बात करते हैं। तो ये तो उत्तर होगा नहीं। दूसरा है आर्टिकल 15, उत्तर क्या हो जाएगा? आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 बेसिकली सामाजिक समानता की बात करता है। किसकी बात करता है? यह सामाजिक समानता की बात करता है, सोशल इक्वालिटी की बात करता, सामाजिक समानता की बात करता। और यही कहता है कि पांच आधारों पर जाति, लिंग, जन्मस्थान, वंश और जो धर्म के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, है ना। किसी भी नागरिक के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि आर्टिकल 15 सामाजिक समानता की बात करता है, सोशल इक्वालिटी की बात करता है कि समाज में प्रत्येक व्यक्ति क्या होगा, बराबर होगा और उसके साथ कोई भेदभाव नहीं होगा। इसमें दो आर्टिकल है साथियों, एक आर्टिकल है आर्टिकल 15(1 और दूसरा है आर्टिकल 15(2। और भी है लेकिन हमें मौलिक अधिकार को पढ़ना, उसका वो सब इनेबलिंग प्रोविजन है 3 4 5 6। एक क्या कहता, एक कहता है कि राज्य के द्वारा भेदभाव पर प्रतिबंध लगाया गया है।
राज्य के द्वारा भेदभाव पर प्रतिबंध लगाया गया है। और क्या-क्या भेदभाव पे? तो पांच आधारों पर, धर्म, जाति, लिंग, वंश व जन्म स्थान के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर। और यहां स्टार्टिंग में यह लिखता है केवल। केवल का मतलब होता है कि केवल इन पांच आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, इन पांच आधारों के अलावा अन्य आधारों पर भेदभाव किया जा सकता है। जैसे भाषा के आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, निवास के आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, उद्भव के आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, आर्थिक आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, है ना। लेकिन धर्म, जाति, लिंग, वंश और जन्म स्थान के आधार पर राज्य किसी भी नागरिक के साथ किसी भी प्रकार से भेदभाव नहीं करेगा, किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करेगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है। देखो, अब मेरे टाइप का एक बच्चा है कि सर इंजेक्शन से बहुत डर लगता है, मेरा भी कुछ वैसा ही हाल है और मुझे तो फिलहाल लगातार इंजेक्शन लेना पड़ रहा है बॉडी में, है ना। अभी तो मेरी जो हालत है कि प्रतिदिन दोपहर को जाकर के एक इंजेक्शन बॉडी में डलवाना पड़ता है, हालत अभी गंभीर चल रही है। तो आर्टिकल पंद्रह दो क्या कहता है, फिफ्टीन टू क्या कहता है? आर्टिकल पंद्रह दो की बात करें तो पंद्रह दो यह राज्य के साथ साथ राज्य व नागरिक दोनों द्वारा भेदभाव पर रोक है। राज्य व नागरिक दोनों द्वारा भेदभाव पर रोक देखने को मिलता है, यानी कि स्टेट को भी भेदभाव करने से रोका गया है और नागरिक को भी भेदभाव करने से रोका गया है। किसको? स्टेट को भी भेदभाव करने से रोका गया है और नागरिक को भी भेदभाव करने से रोका गया। और खास करके सार्वजनिक स्थानों में प्रवेश का मामला हो, या तो जैसे भोजनालय हो, होटल हो, पार्क हो, म्यूजियम हो, इन सभी जगहों पर यहां देखने को मिलता है। अब यहां पे एक बात देखो, राज्य व नागरिक दोनों द्वारा भेदभाव पर रोक देखने को मिलता है। कहां पे? तो सार्वजनिक स्थानों में प्रवेश का मामला हो, सार्वजनिक स्थानों में प्रवेश का मामला हो तो इन जगहों पर किसी भी नागरिक के साथ ना तो नागरिक दूसरे नागरिक के साथ कोई भेदभाव करेगा और ना ही राज्य किसी के साथ भेदभाव करेगा। सार्वजनिक सड़कों के उपयोग करने में, सार्वजनिक कुएं, सार्वजनिक तालाब, इन जगहों का उपयोग करने में, या तो सिनेमा घर जा रहे हो तो वहां पे ये नहीं कह सकते हो, क्लासरूम जा रहे हो तो कोई ये नहीं कह सकता कि मैं उस जाति का व्यक्ति के साथ बैठकर नहीं पढ़ूंगा, आप ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते। यानी कि आर्टिकल फिफ्टीन टू न केवल स्टेट को रोकता है भेदभाव करने से, बल्कि स्टेट के साथ साथ राज्य को भी भेदभाव करने से रोकता है।
और इसीलिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आर्टिकल 15 को ध्यान रखना, इस पर कई सारे अलग-अलग प्रश्न बनते हैं। नेक्स्ट है, राजवंश और उनके संस्थापक के निम्नलिखित युग्मों में से कौन गलत है, यानी कौन से वंश की स्थापना किसके द्वारा किया गया है। देखो ये दिल्ली सल्तनत के बारे में प्रश्न है। किसके बारे में? दिल्ली सल्तनत के बारे में प्रश्न है। खिलजी राजवंश अलाउद्दीन खिलजी, सैयद राजवंश खिज्र खान, गुलाम राजवंश कुतुबुद्दीन ऐबक और तुगलक राजवंश गयासुद्दीन तुगलक। जो लोग कमेंट में सीरियस न होकर बेकार की बातों में उलझते हो ना, अपने ऊपर भरोसा रखो, आपका जो एग्जामिनेशन में रोल नंबर होगा ना, वो रिजल्ट वाले लिस्ट में नहीं आएगा। और ये कड़वा है परंतु सच है, क्योंकि आज कंपटीशन का दौर है और इस कंपटीशन में सेलेक्ट वही होगा जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और बिल्कुल सीरियस अप्रोच के साथ पढ़ाई करेगा। नहीं तो केवल आप भीड़ का हिस्सा हो, और भीड़ कहने के बजाय अपमानजनक कहूं तो भेड़ हो, और भेड़िया बनने की उम्मीद नहीं है, भेड़ ही बने रहोगे। क्या होगा? देखो, खिलजी राजवंश की स्थापना जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था, ना कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। खिलजी क्रांति हुई थी और इसकी स्थापना 1290 में किया गया था, 1290 से 1320 तक देखने को मिलता है। सैयद राजवंश की स्थापना खिज्र खान ने किया था, तैमूर लंग के आक्रमण के बाद तेरह सौ अंठानवे में देखने को मिलता है। गुलाम राजवंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि मोहम्मद गोरी का एक गुलाम था। तुगलक राजवंश गयासुद्दीन तुगलक ने स्थापना किया था और तुगलक वंश का ही एक पागल और उन्मादी राजा था जिसे मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से जानते हैं, एमबीटी राजा। सबसे लंबा जो दिल्ली सल्तनत की बात करें तो दिल्ली सल्तनत में कुल पांच राजवंश देखने को मिलता है। दिल्ली सल्तनत की बात करें, दिल्ली सल्तनत में हमें पांच वंश देखने को मिलता है, क्योंकि दिल्ली सल्तनत जो है 1206 से लेकर 1526 तक रहा। 1206 से लेकर 1526 तक देखने को मिलता है, यानी कि 320 वर्षों का इतिहास रहा है दिल्ली सल्तनत का। अब इसमें से देखो पांच राजवंश रहा। सबसे पहला जो वंश आया उसे हम गुलाम वंश के नाम से जानते हैं। गुलाम वंश, ममलूक वंश या इलवरी वंश, सब इसी का नाम है। और यह 1206 से लेकर 1290 तक ही इसका शासनकाल रहा। गुलाम वंश के बाद खिलजी क्रांति हुई और एक अफगान राजवंश का उदय हुआ, उसे खिलजी राजवंश के नाम से जानते हैं।
खिलजी वंश 1290 से 1320 ईस्वी तक सत्ता में बना रहा। खिलजी के बाद तुगलक आए और तुगलकों का शासनकाल 1320 से लेकर 1414 तक देखने को मिलता है। जबकि इसके बाद आया सैयद राजवंश और यह 1414 से 1451 के आसपास देखने को मिलता है। और इसके बाद आता है जिसे हम कहते हैं लोदी वंश, और जो 1451 से 1526 तक रहा। अंतिम जो दिल्ली सल्तनत का जो राजा था वो था जिसका नाम था इब्राहिम लोदी, और इसी इब्राहिम लोदी को पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने परास्त किया था और भारत में मुगल राजवंश की स्थापना किया था। यानी जो मुगलिया सत्ता की भारत में स्थापना हुई वो बाबर ने किया था 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में लोदी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को हराने के पश्चात ये काम किया था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो ये पांच राजवंश देखने को मिलते हैं जो दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत जाने जाते हैं। अब यहां पे आप देखोगे सबसे कम किसका रहा, तो सबसे कम रहा खिलजी का और सबसे ज्यादा रहा तुगलक वंश का। यानी दिल्ली सल्तनत पर जो न्यूनतम शासन किसका रहा, न्यूनतम शासन जो रहा वो खिलजी राजवंश का रहा। इसमें एक खतरनाक राजा रहा जिसे हम किसके नाम से जानते हैं, जिसे हम अलाउद्दीन खिलजी के नाम से जानते हैं। पूरी पद्मावत कहानी इसी पर है। और अधिकतम शासन रहा तुगलक वंश का। तो ये दोनों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है साथियों, भारत एक हिस्सा है, यानी India is a part of, India किसका पार्ट है? MTCR missile control technology regime, missile technology control regime MTCR missile प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था। दूसरा है ऑस्ट्रेलिया समूह, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप, और तीसरा है बासेनार अरेंजमेंट। भारत इन तीनों संस्थाओं का सदस्य है, लेकिन भारत एनएसजी का सदस्य नहीं है, ये ध्यान रखना, न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप का सदस्य नहीं है। भारत एनएसजी का सदस्य नहीं है। भारत में तो एनएसजी भी है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जिसको कहते हैं, लेकिन एक एनएसजी है जिसे न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? इसे न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के नाम से जानते हैं, परमाणु आपूर्ति आपूर्तिकर्ता समूह। भारत ने कई बार कोशिश किया है कि वो एनएसजी का मेंबरशिप हासिल कर ले। अमेरिका ने भारत को एनएसजी का मेंबर बनाने के लिए खूब प्रयास किया, बट अफसोस इस बात का होता है कि एनएसजी का गठन 1974 में जब भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया था, जो इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली सरकार के द्वारा कराया गया था, स्माइलिंग बुद्धा के नाम से, उसके बाद भारत पर सैंक्शन लगाने के लिए 1974 में ही एनएसजी की स्थापना किया गया था। यानी इस एनएसजी का जो गठन हुआ था वो 1974 में हुआ था और किसकी प्रतिक्रिया में? तो भारत द्वारा किए गए परमाणु जो प्रयोग था उसी के प्रतिक्रिया में इसका गठन किया था और भारत पर ही सैंक्शन लगाने लाया गया था और अमेरिका ने ही लाया था। बट आप देखो, आज देखो वही अमेरिका प्रयास कर रहा है कि भारत को एनएसजी का मेंबरशिप मिल सके, लेकिन चीन के अड़ंगेबाजी की वजह से एनएसजी का मेंबरशिप भारत को नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि चीन का कहना है कि अगर भारत को एनएसजी का मेंबरशिप दिया जाता है तो पाकिस्तान को भी एनएसजी का मेंबर मिलना चाहिए। अब बताओ दुनिया क्यों पाकिस्तान को एनएसजी में शामिल करेगी? क्योंकि वो खतरनाक राष्ट्र है, एक तो वो आतंकवाद से प्रेरित देश है और वहां पे अगर उसको एनएसजी में शामिल करना मतलब न्यूक्लियर जो पदार्थ है उसका वहां पे फ्री एक्सेस देना ही तो खतरनाक हो सकता है। यानी कि पूरी दुनिया अपने पैरों पर कुल्हाड़ी थोड़े ना मारेगी, नहीं तो वो बम बना करके बैठा रहेगा और बोलेगा कि हमारे कटोरा में भीख डालो नहीं तो हम परमाणु बम लॉन्च करेंगे। तो ये देखने को मिलता है। तो भारत तीनों का सदस्य है, एमटीसीआर, ऑस्ट्रेलिया समूह और बासेनार अरेंजमेंट। अब तीनों की बात करते हैं। विश्व में हथियारों के निर्यात को नियंत्रित करने के लिए चार प्रमुख संस्थाएं बनाई गई हैं। एक है एनएसजी, एमटीसीआर, बासेनार और ऑस्ट्रेलिया ग्रुप। सबसे पहले बात करते हैं एनएसजी के बारे में। एनएसजी यानी न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप मई 1974 में भारत के न्यूक्लियर टेस्ट के बाद बनाया गया था। इसमें अभी 48 मेंबर हैं। इसका मकसद होता है न्यूक्लियर हथियारों और उनके उत्पाद में इस्तेमाल हो सकने वाली टेक्निक, तकनीक जो है, इक्विपमेंट, उपकरण और मटेरियल के निर्यात को रोकना या कम करना है। यानी परमाणु बम बनाने वाले जो न्यूक्लियर हथियार होते हैं उनके उत्पादन में इस्तेमाल हो सकता है जो तकनीक है, जो उपकरण होते हैं और वो पदार्थ को निर्यात को रोकना या कम करना ही इसका उद्देश्य है। भारत ने कई बार कोशिश किया, वह चीन की अड़ंगेबाजी की वजह से नहीं मिल पाया है। दूसरा है बासेनार अरेंजमेंट। देखो बासेनार अरेंजमेंट एक मल्टीलैटरल निर्यात नियंत्रण व्यवस्था है। इसका मुख्यालय वियना में देखने को मिलता है। इसकी स्थापना 1996 में किया गया था बासेनार नीदरलैंड में। यह परंपरागत हथियारों और दोहरे उपयोग वाले वस्तु और प्रौद्योगिकी के निर्यात को नियंत्रित करना है। यानी परंपरागत हथियार और दोहरे उपयोग वाले वस्तु और प्रौद्योगिकी के निर्यात पर नियंत्रण करता है। यानी कि वैसी टेक्नोलॉजी जिसको अलग-अलग रूपों में यूज कर सकते हैं।
हथियारों के गैर जिम्मेदाराना विस्तार को रोकने में भारत की विश्वसनीयता का रिकॉर्ड और नरेंद्र मोदी की सरकार की जो विश्व में एक अच्छी छवि बनी है उसके कारण भारत को बासेनार अरेंजमेंट की सदस्यता मिल गया है। ध्यान रखना, बासेनार जो है इसका सदस्य भारत है और यह परंपरागत और दोहरे प्रयोग वाले वस्तु और प्रौद्योगिकी के निर्यात पर नियंत्रण करता है। 1996 में बासेनार नीदरलैंड मुख्यालय वियना में है। नेक्स्ट है एमटीसीआर। एमटीसीआर ये 1987 में इसका गठन किया गया था। जी ट्वेंटी, जी सेवन देशों सहित 12 विकसित देशों ने मिलकर के इस संगठन को बनाया है, जो बेसिकली आणविक हथियारों से युक्त प्रक्षेपास्त्र के प्रसार को रोकने के लिए है। यानी कि परमाणु हथियारों को ढोने वाले जो मिसाइल होते हैं उनके प्रसार को रोकना ही एमटीसीआर का उद्देश्य है। अभी इसमें 35 सदस्य देश हैं, जिसमें से एक भारत भी है। चीन और पाकिस्तान इसके सदस्य नहीं हैं, लेकिन अब भारत इसका सदस्य बन गया है। और जब भारत इसका सदस्य बना है तो भारत अपने मिसाइल टेक्नोलॉजी को जैसे ब्रह्मोस बनाया है उसका वो दूसरे देशों को बेच भी सकता है। और सबसे आखिरी में है ऑस्ट्रेलिया समूह, यह रासायनिक और जैविक हथियारों के प्रयोग को रोकता है। 1985 में इसका स्थापना किया गया था, जब 1984 में इराक द्वारा रासायनिक हथियारों का प्रयोग किया गया था, उसके बाद इसको शुरू किया गया। भारत भी इसका मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक सत्याग्रह मार्च के लिए सी राजाजी, जिन्हें राजगोपालाचारी के नाम से जाना जाता है, ने निम्नलिखित में से कौन सा मार्ग चुना था? यानी नमक सत्याग्रह के लिए राजाजी गोपालचारी के द्वारा कौन सा मार्ग चुना गया था? तिरुचिरापल्ली से वेदारण्यम तक, तमिलनाडु के सलेम से केरल के इरोड तक, तिरुचिरापल्ली से इरोड या इरोड से वेदारण्यम तक। तो इसे तिरुचिरापल्ली से वेदारण्यम तक किया था, इसे वेदारण्यम सत्याग्रह भी कहते हैं। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए वेदारण्यम सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था, तो वेदारण्यम सत्याग्रह का नेतृत्व सी राजगोपालाचारी के द्वारा किया गया था, जो कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल या प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल के रूप में जाने जाते हैं। राजगोपालाचारी भारत के पहले शिक्षा मंत्री के तौर पर भी जाने जाते हैं, जो अंतरिम सरकार में शिक्षा मंत्री थे। हालांकि स्वतंत्र भारत में शिक्षा मंत्री बने मौलाना अबुल कलाम आजाद, परंतु जब 2 सितंबर 1946 को कैबिनेट मिशन की संस्तुति के आधार पर अंतरिम सरकार का गठन किया गया था, तो सरकार में राजा गोपालाचारी क्या थे? राजा गोपालाचारी शिक्षा मंत्री के रूप में शामिल हुए थे।
भारत में अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल जो रहा वो तो लॉर्ड माउंटबेटन रहा, लेकिन लॉर्ड माउंटबेटन के बाद भारत में जो गवर्नर जनरल बने वो बने सी राजगोपालाचारी, और इन्हें प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल के रूप में भी जाना जाता है या अंतिम गवर्नर जनरल के रूप में भी जाना जाता, क्योंकि गवर्नर जनरल का पद 1950 तक बना रहा था। जब 24 जनवरी 1950 को देश के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुन लिया गया, तो उसी के साथ जो हमारा ये पद था जिसको कहते हैं गवर्नर जनरल का पद समाप्त हो गया, क्योंकि 1950 में तो हमारा संविधान लागू हो गया था। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, वेदारण्यम सत्याग्रह नमक सत्याग्रह के लिए किया गया था। एक और यहां से जुड़ा हुआ प्रश्न पूछता है धरासना सत्याग्रह के बारे में, और धरासना सत्याग्रह पे जो नेतृत्व भूमिका निभा रही थी वो थी इंदिरा माफी चाहूंगा सरोजिनी नायडू और गांधी जी के पुत्र मनीलाल गांधी के द्वारा दोनों मिलकर के उसकी भूमिका निभा रहे थे। नेक्स्ट है, किसने कहा भारत की एकमात्र आशा जनता से है, उच्च वर्ग शारीरिक और नैतिक रूप से मृत है? ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? ये कथन कोई और नहीं बल्कि स्वामी विवेकानंद ने कहा था। स्वामी विवेकानंद कहा करते थे कि भारत का जो उच्च वर्ग है ये नैतिक रूप से मर चुका है, क्योंकि ये अंग्रेजों की गुलामी करने में लगा हुआ है। वो भारत के जनता की बात करते थे कि जनता ही अपने विचारों में राष्ट्रवाद की अलख जगाएगी। स्वामी विवेकानंद को भारतीय राष्ट्रवाद के आध्यात्मिक गुरु के तौर पर जाना जाता है और स्पिरिचुअल टीचर के तौर पर जाना जाता है। नेक्स्ट है, बिहार के उत्तरी मैदान के पश्चिमी चंपारण जिले में मुख्य रूप से कौन सा वन पाया जाता है, यानी कि बिहार में कौन सा फॉरेस्ट पाया जाता है। देखो बिहार में फॉरेस्ट की बात करो तो आप इसको ऐसे याद रखना, फॉरेस्ट कहाँ पे किन क्षेत्रों में किस प्रकार का फॉरेस्ट मिलेगा। तो बिहार में दो प्रकार के वन पाए जाते हैं। एक पाया जाता है जिसको कहते हैं पर्णपाती, आर्द्र पर्णपाती वन, मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट कहते हैं, क्योंकि बिहार में जो वन वन पाया जाता है ना वो पर्णपाती वन ही पाया जाता है, जिसे पतझड़ वन भी कहते हैं। इसको क्या कहा जाता है? इसको पतझड़ वन भी कहा जाता है। एक निश्चित ऋतु में ये अपनी सारी पत्तियां गिरा देती हैं, तो ये पतझड़ वन भी के रूप में जाना जाता है, आर्द्र पर्णपाती वन। और दूसरा जो वन होता है उसको कहते हैं शुष्क पर्णपाती वन, ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट। ये पतझड़ वन के दो प्रकार है। बिहार में सबसे ज्यादा कौन मिलता है? तो बिहार में सर्वाधिक आर्द्र पर्णपाती वन है।
बिहार में जो सर्वाधिक वन है वो कौन सा वन है? बिहार में जो सर्वाधिक वन है वो आर्द्र पर्णपाती वन है। वो कौन सा है? आर्द्र पर्णपाती वन देखने को मिलता है, मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट के तौर पर देखने को मिलता है, पतझड़ वन है, शुष्क पर्णपाती वन देखने को मिलता है। अब देखो यहाँ पे हम बात करें आर्द्र पर्णपाती वन का, पतझड़ वन का, तो ये कहाँ देखने को मिलता है? तो आर्द्र पर्णपाती वन को देखोगे साथियों तो ये दो जगहों पर हमें देखने को मिलता है। एक, एक जो हमें ये देखने को मिलेगा तो उत्तर पश्चिम व उत्तर पूरब बिहार, उत्तर पश्चिम व उत्तर पूरब जो बिहार है, यानी कि सोमेश्वर श्रेणी में या तराई क्षेत्र में आपको क्या वन मिलेगा? सोमेश्वर श्रेणी व तराई क्षेत्र में जो वन पाया जाता है वो बेसिकली क्या है? आर्द्र पर्णपाती वन है, सोमेश्वर श्रेणी व तराई क्षेत्र। जबकि दक्षिण बिहार का क्षेत्र देखा जाए तो दक्षिण बिहार में हमें शुष्क पर्णपाती वन देखने को मिलता है, है ना। वहां पे क्या मिलता है? शुष्क पर्णपाती वन। चाहे आपसे कैमूर पूछ ले या तो गया पूछ ले या तो मुंगेर पूछ ले, दक्षिण बिहार में जहां इच्छा करे वहां पूछ ले, एक ही रट्टा रट लेना, शुष्क पर्णपाती वन। गया में थोड़ा बहुत आर्द्र पर्णपाती वन देखने को मिलता भी था, लेकिन जिस प्रकार से क्लाइमेट पैटर्न चेंज हुआ है तो अब वहां भी आर्द्र पर्णपाती वन नहीं है, शुष्क पर्णपाती वन देखने को मिलता है। अब आपसे पूछा है बिहार के उत्तरी मैदान के पश्चिमी चंपारण जिले में, तो आसानी से उत्तर बता दोगे आर्द्र पर्णपाती वन वहां पाया जाता है। कौन सा? आर्द्र पर्णपाती वन वहां पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, बिहार का प्रथम रामसर क्षेत्र किस जिला में अवस्थित है? रामसर साइट के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो बिहार में जो रामसर साइट देखने को मिलता है साथियों वो है बेगूसराय में। कहां पे? बेगूसराय में। और यहाँ पे एक झील है जिसे कांवर झील कहा जाता है, कांवर झील या कनवार ताल के नाम से जानते हैं। और ये जब मैंने टेस्टबुक एप्लीकेशन पर मास्टर क्लास का सेशन पढ़ाया था, वहां पे बिहार में झील, गर्म जल कुंडों की चर्चा किया था, तो उसके अंतर्गत मैंने इस झील के बारे में आपको साथ चर्चा किया था। बेगूसराय में कांवर झील के बारे में बिहार का एकमात्र रामसर स्थल है। रामसर उन स्थलों को संदर्भित किया जाता है उन आर्द्रभूमियों के लिए, यानी रामसर एक समझौता लाया गया था दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को, और इसका उद्देश्य है आर्द्रभूमियों का संरक्षण करना। नेक्स्ट प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा लालसर पक्षी के संरक्षण के लिए संबद्ध पक्षी विहार है? लालसर पक्षी के लिए कौन जाना जाता है? लालसर एक प्रवासी पक्षी है और यह बक्सर पक्षी विहार इसके लिए जाना जाता है। देखो गोगाबिल पक्षी विहार कटिहार में है और यह भी प्रवासी पक्षियों का एक केंद्र है।
जबकि दूसरा आप देखोगे कांवर, ये बेगूसराय में है, ये भी प्रवासी पक्षियों का केंद्र है। सरैयामन पक्षी विहार ये भी है, लेकिन जो बक्सर पक्षी विहार है यही लालसर पक्षियों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली जानकारी है साथियों कि अब तो 68 का रिजल्ट भी प्रीलिम्स का आ गया है। अब आगे वैसे बच्चे जो 69 की तैयारी कर रहे हैं वो लेट ना हो, आपकी तैयारी सुनियोजित हो सके, बेहतर हो सके, इसके लिए आप हमारे कोर्सेज के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हो। आज के सेशन के आखिरी प्रश्न पे आ जाते हैं। आज का आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है? ये तो बड़े आसान से प्रश्न है, मैंने खूब चर्चा किया है इसके बारे में। घाघरा नदी ये भी बनाती है, कर्मनाशा भी बनाती है, गंडक भी बनाती है और गंगा भी बनाती है। सभी बिहार और यूपी के बीच सीमा बनाती है। आप देख सकते हो घाघरा भी बना रही है, गंडक भी बना रही है, गंगा भी बना रही है और कर्मनाशा भी बना रही है। चारों बिहार और यूपी के बीच सीमा बनाने का काम करता, जबकि महानंदा देखोगे ये बिहार और बंगाल के बीच सीमा बनाती है। तो ये थे साथियों आज के कुल 20 प्रश्न। आज मैंने सेशन का लेंथ थोड़ा छोटा रखा है, कल मैं वापस से इसके लेंथ को एज it is जो 1 घंटे 45 मिनट का सेशन होता है मैं उतना वापस रखूंगा। ठीक है, चलिए तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन के साथ जुड़ने के लिए। आप इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें वीडियो को और अपने समुचित और यथोचित सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें साथियों। गुड नाइट, शुभ रात्रि, मिलते हैं कल नए जोश और नए जुनून के साथ। तो फिर कल मिलते हैं रात 10 बजे अपने समय पर। ठीक है साथियों, धन्यवाद।